Hello friends, welcome back to Cricket Line Guru and it's me Priyanka. दोस्तों, आईपीएल दो हज़ार बाईस में chennai super kings का सफर काफी खराब रहा था और csk टीम के नए कप्तान यानी कि ravindra jadeja और csk के बीच कुछ भी ठीक नहीं लग रहा है, क्योंकि जडेजा ने भी आईपीएल दो हज़ार बाईस के बीच में ही अपनी कैप्टनसी छोड़ दी थी और वो रूल्ड आउट भी हो गए थे। इसके बाद बीच में इंस्टाग्राम पर फॉलो और अनफॉलो वाली खबरें भी काफी ज्यादा वायरल हुई थी। यानी कुल मिलाकर आईपीएल दो हज़ार बाईस के बाद से दोनों के बीच आपसी रिश्तों में काफी ज्यादा कड़वाहट जो है वो सामने आई थी, जिसकी वजह से माना जा रहा है कि आईपीएल दो हज़ार तेईस से पहले csk की टीम यानी कि chennai super kings ravindra jadeja को रिलीज कर सकती है। और अब इस मुद्दे पर MS dhoni ने अपना एक बड़ा फैसला सुना दिया है। क्या कहा है धोनी ने? क्या जडेजा को बाहर करने की बात की गई है या फिर उन्हें टीम में बरकरार रखने की? चलिए जानते हैं। दरअसल दोस्तों, MS dhoni ने हाल ही में ravindra jadeja की जमकर तारीफ की है। टाइम्स ऑफ इंडिया की खबर के मुताबिक csk के कप्तान धोनी ने मैनेजमेंट को यह साफ कर दिया है कि जडेजा को रिलीज नहीं किया जा सकता, वो टीम के सबसे अहम खिलाड़ी हैं और धोनी को लगता है कि कोई भी खिलाड़ी ravindra jadeja की जगह csk में नहीं ले सकता। वेल, आईपीएल दो हज़ार बाईस में ravindra jadeja का अगर प्रदर्शन देखा जाए तो ravindra jadeja जो है वो आईपीएल दो हज़ार बाईस के शुरू होने से पहले ही chennai super kings के कप्तान बना दिए गए थे, लेकिन बीच आईपीएल में उनसे कप्तानी छीनकर MS dhoni को सौंप दी गई थी। बता दें कि ravindra jadeja ने मात्र आठ मुकाबलों में टीम की कप्तानी की थी, जिसमें से सिर्फ दो मैचों में जीत मिली थी। बाकी के छह मैचेस जो थे उसमें csk की टीम को हार का सामना करना पड़ा था। इसके बाद ravindra jadeja ने अपने ऑफिशियल इंस्टाग्राम अकाउंट से csk की टीम के दो हज़ार इक्कीस और दो हज़ार बाईस सीजन से रिलेटेड सभी पोस्ट को भी डिलीट कर दिया था। साथ ही उन्होंने csk को भी अनफॉलो कर दिया था और csk की टीम का जो ऑफिशियल हैंडल है इंस्टाग्राम का, तो वहां पर भी उन्होंने ravindra jadeja को जो है अनफॉलो कर दिया था, जिसकी खबरें भी काफी ज्यादा उस वक्त वायरल हुई थी। तो वहीं अगर ravindra jadeja के प्रदर्शन को देखा जाए आईपीएल दो हज़ार बाईस में, तो ravindra jadeja के लिए ये सीजन किसी भी बुरे सपने से कम नहीं रहा है। वो गेंद और बल्ले से कमाल करने में नाकाम साबित रहे, यहां तक कि उन्हें खराब फील्डिंग के लिए भी आलोचना झेलनी पड़ी। बता दें कि ravindra jadeja आईपीएल दो हज़ार बाईस के दस मैच में बीस के एवरेज से सिर्फ एक सौ सोलह रन ही बना सके थे, तो वहीं सात पॉइंट पाँच एक के इकोनॉमी रेट से वो पांच विकेट ही लेने में कामयाब हुए थे। तो दोस्तों, ऐसे में जो है कि खबरें आ रही हैं कि csk की जो टीम है वो ravindra jadeja को आईपीएल दो हज़ार बाईस जो नेक्स्ट सीजन आने वाला है आईपीएल का, उससे पहले रिलीज कर सकती है। लेकिन जो धोनी का ये बड़ा बयान सामने आया, यानी कि कहें कि जो धोनी ने एक ये बड़ा फैसला लिया है, जो ये बात कही है कि ravindra jadeja को जो है वो टीम से रिलीज नहीं किया जा सकता, क्योंकि वो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं csk की टीम के और उनकी जगह भी कोई प्लेयर नहीं ले सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर जो है क्रिकेट फैंस एक बार फिर से आईपीएल दो हज़ार बाईस में ravindra jadeja को csk की टीम के साथ खेलता हुआ देख सकते हैं। लेकिन फाइनल डिसीजन क्या होगा, क्या ravindra jadeja को रिलीज किया जाएगा या फिर उन्हें टीम में बरकरार रखा जाएगा, क्योंकि ms dhoni का जो फैसला है, जो उन्होंने बात कही है वो तो यही है, लेकिन टीम का क्या फैसला होता है ये भी देखना काफी ज्यादा दिलचस्प रहने वाला है। हालांकि क्रिकेटर्स जो हैं वो अपनी खराब फॉर्म से भी जूझते हैं, अच्छी फॉर्म से भी जूझते हैं और नो डाउट ravindra jadeja जो हैं वो बहुत ही अच्छे प्लेयर हैं, बहुत ही अच्छे खिलाड़ी हैं, चाहे वो फील्डिंग की बात करें उनकी या फिर उनकी गेंदबाजी की करें या फिर करें उनकी बल्लेबाजी की, तो वो अच्छे खिलाड़ी हैं। लेकिन आईपीएल दो हज़ार बाईस में जो है ना ही उनके बल्लेबाजी ने उनका साथ दिया, ना ही गेंदबाजी ने, और फील्डिंग में भी वो कुछ कमाल नहीं कर पाए थे। तो देखना होगा कि क्या एक बार फिर से chennai super kings के साथ ravindra jadeja खेलते हुए नजर आएंगे और क्या वो अपनी फॉर्म में एक बार फिर से वापसी करेंगे, ये देखना वाकई में दिलचस्प होने वाला है। वेल, आपको क्या लगता है, क्या ravindra jadeja को chennai super kings से रिलीज कर देना चाहिए या फिर उन्हें टीम में बरकरार रखना चाहिए? इसका जवाब आप भी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में हम फिर हाजिर होंगे cricket की तमाम लेटेस्ट अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए आप देखते रहिए cricket line Guru. So stay tuned and keep watching.